लंबे टाइम के बाद बॉलीवुड का क्यूट कपल Riteish Deshmukh और Genelia DSouza अपनी फिल्म के साथ बड़े पर्दे पर वापसी कर रहे हैं। जेनेलिया रितेश अपनी फिल्म mister mummy के साथ एक बार फिर से बड़े पर्दे पर आपको साथ नजर आएंगे। दोनों की इस कॉमेडी ड्रामा फिल्म का ट्रेलर रिलीज हो चुका है, जिसे ऑडियंस की तरफ से काफी अच्छा रिस्पॉन्स भी मिला। इस फिल्म को लेकर कोलकाता के एक प्रोड्यूसर आकाश चटर्जी ने काफी सारे आरोप लगाए हैं। इसके साथ ही जेनेलिया और रितेश इस वक्त मुश्किल में फंसते नजर आ रहे हैं। जी हां दोस्तों, फिल्म के प्रोड्यूसर आकाश चटर्जी जो कि कोलकाता के रहने वाले हैं, उन्होंने आरोप लगाया है कि mister mummy के डायरेक्टर ने फिल्म की कहानी को चुरा लिया है। आकाश ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर पोस्ट शेयर कर इसकी जानकारी दी है। आकाश चटर्जी मशहूर बंगाली फिल्म निर्देशक अग्निदेव चटर्जी के बेटे हैं। आकाश चटर्जी ने mister mummy के प्रोड्यूसर के खिलाफ साहित्यिक चोरी के आरोप लगाए हैं। आकाश ने अपने फेसबुक अकाउंट पर कई सारे स्क्रीनशॉट को शेयर किया है और इसके साथ ही आरोप लगाया कि शाद अली की तरफ से mister mummy की कहानी को फिल्म के डायरेक्टर्स के साथ शेयर की गई स्क्रिप्ट से कॉपी किया गया है। जेनेलिया रितेश की फिल्म mister mummy मुश्किलों में फंसती नजर आ रही है, क्योंकि आरोप लगाया गया है कि फिल्म की जो कहानी है, फिल्म की जो स्क्रिप्ट है वो दरअसल चोरी की गई है। और आरोप लगाया है कोलकाता के आकाश चटर्जी ने, जो कि खुद एक जाने माने प्रोड्यूसर हैं। आकाश चटर्जी ने दावा किया है कि 2019 में फिल्म की स्क्रिप्ट लेकर वो गए थे। कहानी एक ऐसे युवक की थी जो रहस्यमय तरीके से गर्भवती हो जाता है। आकाश ने उस टाइम पर mister mummy के निर्देशक के साथ इस कहानी को शेयर किया और वो इससे काफी इंप्रेस भी हुए थे। आकाश ने कहानी का टाइटल विकी पेट से रखा था और आयुष्मान खुराना को मुख्य भूमिका में लेना चाहते थे, लेकिन इसके बाद प्रोड्यूसर्स की तरफ से कोई पहल नहीं की गई। अब रितेश और जेनेलिया स्टारर mister mummy के ट्रेलर को देखने के बाद उन्हें एहसास हुआ कि 3 साल पहले उनकी तरफ से सुनाई गई कहानी के बिल्कुल बराबर है ये, और उनका दावा है कि इस कहानी की जो चोरी की गई है, इस फिल्म की जो कहानी है ये वही है जो उन्होंने खुद प्रोड्यूसर्स को सुनाई थी। इसी वजह से फिल्म को लेकर काफी बवाल मचा है, क्योंकि आकाश चटर्जी का दावा है कि फिल्म की कहानी वही है जो 3 साल पहले उन्होंने प्रोड्यूसर्स को सुनाई थी और इसी फिल्म के स्क्रिप्ट को चोरी करने का आरोप भी लगाया। आकाश का कहना है कि उन्होंने विकीपेट से script screen play writers association को सौंप दी थी और अब जरूरत पड़ने पर वो कानूनी कार्रवाई पर विचार भी कर रहे हैं। वो पहले ही अपनी वकील से बात कर चुके हैं, जो कि संयोग से आकाश की पटकथा के सहलेखक है। आकाश ने इस बात पर भी जोर दिया कि वो कोई पैसा नहीं चाहते, सिर्फ mister mummy के साथ खुद का नाम जोड़ना चाहते हैं। आपको बता दें, शाद अली के डायरेक्शन में बन रही फिल्म mister mummy 11 नवंबर को सिनेमाघरों में रिलीज होने वाली है। उससे पहले ही फिल्म को लेकर बवाल करता नजर आ रहा है और ये पूरा बवाल कटा है फिल्म के स्क्रिप्ट को लेकर, क्योंकि कोलकाता के प्रोड्यूसर आकाश चटर्जी ने बड़ा दावा किया है। फिलहाल तो अगर आपने फिल्म का ट्रेलर देख लिया है तो जल्दी से बताएं फिल्म का ट्रेलर आपको कैसा लगा। इसके साथ ही अगर आपने अभी तक FilmiBeat को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। अगर आप हमारा ये वीडियो फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो उसे भी लाइक कीजिए। बॉलीवुड टीवी से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए FilmiBeat.